तो एक बार फिर आ गया हूं लेके आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड हेल्पफुल वीडियो जिसका नाम है गूगल फॉर्म से जीरा इश्यूज को असाइन करें ऑटोमेटिकली। आज मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप अपने Google Forms के सबमिशन की हेल्प से आपके जीरा के अंदर आपके जो भी टीम मेंबर्स हैं उनमें से जिनको भी आप चाहते हैं उनको टास्क असाइन कर सकते हैं। एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूं कि मान लीजिए कि आपने एक फॉर्म क्रिएट किया है with the help of Google Forms. क्यों क्रिएट किया? क्योंकि आपके वेरियस टाइप्स के प्रोडक्ट्स हैं जो आपने आपके कस्टमर्स को जो है सेल किए हुए हैं। अब उनको जब भी कोई प्रॉब्लम आती है उस सॉफ्टवेयर के अंदर तो वो आपसे कनेक्ट करते हैं। देन आप ये गूगल फॉर्म तुरंत फिल करते हैं, जो भी इशू है उसके अंदर जो है आप फिल करते हैं। देन जिसको भी आपको असाइन करना है ये टास्क, ये जो इशू आया है प्रोडक्ट के अंदर उसको सॉल्व करने के लिए, जिसको भी आपको ये टास्क असाइन करना है उसका नाम ऐड करके इस फॉर्म को जैसे ही आप सबमिट कर दोगे ना, बस आपका काम खत्म हो जाएगा। Automation वर्क करेगा। उसके बाद क्या होगा, ऑटोमेटिकली एक इशू क्रिएट हो जाएगा आपके जीरा सॉफ्टवेयर के अंदर, और जिसका नाम आपने असाइनी नेम के अंदर फॉर्म के अंदर डाला होगा उस इंसान को ये टास्क जो है, ये जो इशू है उस इंसान को असाइन हो जाएगा, जिससे कि वो आएगा तुरंत देख के इशू को सॉल्व कर देगा और आपके कस्टमर की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। यहाँ पे मैंने ये एक एग्जाम्पल बताया है, यही नहीं और भी कई सारे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं जिनसे आप इस Automation को रिलेट कर सकते हैं। और बेस्ट पार्ट तो ये है कि आपको इस Automation को करने के लिए किसी भी तरह की कोडिंग स्किल्स का आना जरूरी नहीं है। बस एक 10 मिनट के अंदर ये Automation सेट करना होगा, ऑटोमेट करना होगा गूगल फॉर्म से जीरा सॉफ्टवेयर को। देन क्या होगा, जब भी आप फॉर्म सबमिट करोगे उसके अंदर जो भी डिटेल्स ऐड करोगे उन डिटेल्स की हेल्प से एक इशू जो है क्रिएट होगा और टास्क के रूप में असाइन हो जाएगा आपके जो है असाइनी को, जिसको भी आप असाइन करना चाहते हो, है ना। तो ये करने के लिए आपको सबसे पहले तो बता दूं एक सॉफ्टवेयर की हेल्प लगेगी जिसका नाम है Pabbly Connect. क्यों लगेगी? क्योंकि दोनों डिफरेंट टाइप के एप्लीकेशंस हैं और दोनों के बीच में कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है। एंड Pabbly Connect का काम है कि वो अलग-अलग तरह के एप्लीकेशंस को आपस में जोड़ देता है, इंटीग्रेट कर देता है। तो फिर देर किस बात की है, आइए मैं आप लोगों को सिखाता हूं कि कैसे आप भी इस Automation को सेट करके अपना टाइम और मनी दोनों सेव कर सकते हैं। पूरी प्रोसेस बताऊंगा, कहां क्या करना है क्या नहीं, अभी अपनी स्क्रीन।
ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com, press enter. ये है ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना अकाउंट बना चुका हूँ, दैट्स वाई मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। ओके, साइन इन पे क्लिक करने के बाद फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस नाउ पर। देन एक्सेस नाउ पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। राइट हैंड साइड पे क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन है, क्लिक करके अभी मैं अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे देता हूँ। मैं नाम देता हूँ Google Forms to Jira, ठीक है। मैंने नाम दिया Google Forms to Jira, आप चाहें तो कुछ और नाम भी दे सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन का मतलब डू दिस, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है, हम चाहते हैं कि हमारे Google Forms के अंदर से जब भी हम डिटेल्स ऐड करें, हमारे फॉर्म को सबमिट करें और उस फॉर्म के अंदर जो है टास्क से रिलेटेड हम डिटेल्स ऐड करके किसी असाइनी को पर्टिकुलर हम उस पर असाइन करें तो ऑटोमेटिकली एक इशू क्रिएट हो जाए हमारे जीरा सॉफ्टवेयर के अंदर, और जिस भी असाइनी का नाम हमने हमारे Google Forms में डाला है वो उस असाइनी को असाइन हो जाए, है ना, जीरा के अंदर। ऐसा करने के लिए फर्स्ट एप्लीकेशन में हम सबसे पहले चूज़ करेंगे Google Forms को, सर्च किया, चूज़ कर लिया। देन ट्रिगर इवेंट में हम चूज़ करेंगे न्यू रिस्पॉन्स रिसीव्ड को। Pabbly Connect ने दिया है हमें एक वेबहुक यूआरएल जिसको कॉपी करेंगे और नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए इंटीग्रेट कर देंगे अपने Google Forms को Pabbly Connect से। तो चलता हूँ सबसे पहले मैं अपने Google Forms पे। तो ये है मेरा गूगल फॉर्म जिसका नाम है Pabbly Connect integration। ये फॉर्म मैंने खुद क्रिएट किया है, ठीक है। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने टास्क टाइटल का जो है एक ऑप्शन दिया है, टास्क डिस्क्रिप्शन के लिए एक जो है फील्ड दी है, एक है असाइन टू, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि जब भी मैं इसके अंदर टास्क टाइटल दूँ, टास्क का डिस्क्रिप्शन दूँ और इन दोनों में से जो भी ये मेरे दो असाइनीज हैं, है ना, जो भी मेरे टीम मेंबर्स हैं दोनों, इन दोनों में से जिनको भी सिलेक्ट करूं और फॉर्म जब सबमिट करूं तो ऑटोमेटिकली एक जीरा के अंदर इशू क्रिएट हो जाए और वो असाइन हो जाए इन दोनों में से किसी एक को। आप जब अपना फॉर्म क्रिएट कर रहे हो तो आप जो और अलग फील्ड जो है ऐड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, और असाइन जितने भी आपके पास टीम मेंबर्स हो आप उनका यहाँ पे ईमेल एड्रेस और जो है उनका नाम बढ़ा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। सो इस फॉर्म को इंटीग्रेट करना होगा सबसे पहले तो Pabbly Connect से। इंटीग्रेट करने के लिए क्लिक करना होगा रिस्पॉन्सेज पे। देन यहाँ आप देख रहे हैं ऑप्शन है क्रिएट स्प्रेडशीट का, ठीक है। क्लिक करूंगा create spread create a new spreadsheet को सिलेक्ट करके क्रिएट पे क्लिक कर दूंगा तो Google Forms मेरे लिए ऑटोमेटिकली एक गूगल शीट्स क्रिएट कर देगा जिसके अंदर वो सारी वो सारे कॉलम्स होंगे जितने भी फील्ड्स मैंने अपने जो है फॉर्म के अंदर बनाई है। जैसा कि आप देख रहे हैं टास्क टाइटल, टास्क डिस्क्रिप्शन और असाइन टू, और टाइम स्टैम्प एक अलग एक एक्स्ट्रा में जो है कॉलम है हमारे पास, क्योंकि ये Pabbly जो है हमारा Google Forms अपने तरफ से ऐड कर देता है कि कब किसने कितने बजे फॉर्म फिल किया, ठीक है। सो मैं इनको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, बोल्ड कर देता हूँ ताकि आपको देखने में आसानी हो, ठीक है। सेंट्रलाइज्ड कर देता हूँ, ओके, है ना, और यहाँ पे कलर भी कर देता हूँ इनके ऊपर, ठीक है, है ना।
नहीं पूरी पे नहीं करना है, सिर्फ इन चारों पे करना है मुझे, ठीक है। सो यस, यहाँ पे आप देख रहे हैं हमारी गूगल शीट्स तैयार हो गई है। अभी जब भी कोई इस फॉर्म को फिल करेगा, मैं या कोई और कोई भी फिल करेगा, तो ऑटोमेटिकली वो जो भी फॉर्म के अंदर डिटेल्स ऐड करेगा वो Pabbly Connect के पास, वो Pabbly Connect बोल रहा हूँ, इस गूगल शीट्स के अंदर ऐड हो जाएंगी ऑटोमेटिकली। चलिए एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं। सेंड पे क्लिक करता हूँ, इसकी लिंक जो है उसको कॉपी करता हूँ, कॉपी पे क्लिक करके और एक न्यू टैब में ओपन करके इस फॉर्म को एक यूज़र बन के मैं फिल करता हूँ। यूज़र बन के क्या, मैं खुद फिल करता हूँ, ठीक है। तो टास्क टाइटल मैं दे देता हूँ, मुझे एरर आ रहा है Pabbly सब्सक्रिप्शन बिलिंग में, है ना, एरर है ना, Pabbly सब्सक्रिप्शन बिलिंग एरर, ठीक है। टास्क टाइटल मैंने दिया है, टास्क का डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ Pabbly subscription billing is not working properly, please check and resolve the issue. Okay, so यहाँ पे मैंने ये दे दिया, बिलिंग का भी मैं कैपिटल कर देता हूँ, ओके ठीक है। सो यहाँ पे मैंने डिस्क्रिप्शन भी दे दिया और मैं असाइन कर देता हूँ आशी राय को। ओके, आशी राय को असाइन कर दिया, देन सबमिट कर देता हूँ ये फॉर्म में। Okay, so form successfully submit हो गया। चल के चेक करते हैं गूगल शीट्स में। सो यस, यहाँ पे डिटेल्स जो है सक्सेसफुली ऐड हो गई हैं, है ना। जैसा कि आप देख रहे हैं, जो मैंने डिस्क्रिप्शन दिया था, जो मैंने जिसको मैंने असाइन किया था, असाइनी का नाम, और यहाँ पे जो भी मैंने डिस्क्रिप्शन दिया था वो डिस्क्रिप्शन सेम टू सेम है ना, आप देख पा रहे हैं। और कब किया, टास्क टाइटल, डिस्क्रिप्शन, असाइन, तो सारी डिटेल्स कैप्चर कर ली है। मींस कनेक्शन एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है Google Forms और इस गूगल शीट्स के बीच में। तो मैं क्या करता हूँ, इस गूगल शीट्स को इंटीग्रेट कर देता हूँ अपने Pabbly Connect से। इंटीग्रेट करने के लिए क्लिक करूँगा एक्सटेंशंस पे, एडॉन्स पे, गेट एडॉन्स पे। Google workspace market place open होगा, जैसा कि आप देख रहे हैं। यहाँ पे सर्च करूँगा Pabbly Connect वेबहुक्स को, सर्च किया Pabbly Connect वेबहुक्स को और इंस्टॉल कर लूँगा। मेरे पीसी में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है जैसा कि आप देख रहे हैं, बट आपके पीसी में नहीं होंगे, सो आप इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद रिफ़्रेश करना मत भूलना अपनी स्प्रेडशीट को, ठीक है। रिफ़्रेश करने के बाद जब आप दोबारा जाओगे एक्सटेंशंस पे क्लिक करोगे तो आप देख पाओगे कि एक नया ऑप्शन आने लगा है Pabbly Connect वेबहुक्स का। क्लिक करना है उसके ऊपर, देन क्लिक करना है इनिशियल सेटअप पे। इनिशियल सेटअप पे क्लिक करने के बाद ये आपसे मांगेगा वेबहुक यूआरएल और ट्रिगर कॉलम। उससे पहले नीचे आप एक ये पढ़ लीजिए जो एरर आ रहा है, kindly log out from other Google accounts. Means ये सीधे हमसे कहना चाह रहा है कि आपके पास आपके पीसी में मल्टीपल जीमेल अकाउंट लॉगिन है, दैट्स वाई हमें कनेक्शन करने में प्रॉब्लम आ सकती है। तो आप एक काम कीजिए, या तो अपने मल्टीपल जो जीमेल अकाउंट आपके ओपन है उन्हें लॉग आउट कर दीजिए, सिर्फ एक ही जीमेल अकाउंट ओपन रखिए। या फिर मैं आपको एक और आइडिया देता हूँ, आप अपनी गूगल शीट्स को ओपन करना न्यू इनकॉग्निटो विंडो पे, तो ये एरर नहीं आएगा। तो मैं क्या करता हूँ, मैं अपने मल्टीपल जीमेल अकाउंट जो लॉगिन है उनको लॉग आउट कर देता हूँ, देन इसको कनेक्ट करूँगा। ओके, सो मैंने लॉग आउट कर दिए अपने जितने भी जीमेल अकाउंट मेरे लॉगिन थे, सिर्फ एक ही अकाउंट को लॉगिन रखा है। देन अब मैं इसको काट के फिर से Pabbly Connect वेबहुक्स पर जाके इनिशियल सेटअप पे क्लिक करता हूँ और देखता हूँ कि वो एरर जाता है कि नहीं। ओके, सो एरर चला गया है जैसा कि आप देख रहे हैं, क्योंकि मेरे जीमेल अकाउंट जो है मैंने लॉग आउट कर दिए हैं, सिर्फ एक ही जीमेल अकाउंट लॉगिन है आशी राय वाला, जो कि Google Forms, जिसके अंदर Google Forms मौजूद है मेरा, ठीक है। सो, अब ये मुझसे मांग रहा है वेबहुक यूआरएल और ट्रिगर कॉलम। सो वेबहुक यूआरएल वाली फील्ड के अंदर जो Pabbly Connect ने आपको वेबहुक यूआरएल दी थी उसको कॉपी कीजिए, आइए और वेबहुक यूआरएल फील्ड में वाली फील्ड के अंदर पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। ट्रिगर कॉलम बता देता हूँ क्या होता है। स्प्रेडशीट के अंदर लास्ट डेटा एंट्री कॉलम जो होता है उसको हम कहते हैं ट्रिगर कॉलम। सो मेरी स्प्रेडशीट के अंदर जो लास्ट डेटा एंट्री कॉलम है वो है डी, क्योंकि मैंने लास्ट जो डेटा एंटर किया है वो डी कॉलम में किया है, तो मेरा जो ट्रिगर कॉलम हुआ वो हुआ डी। मेरा डी है, आपका एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकता है। क्लिक करूंगा सेंड टेस्ट पे तो ये इस स्प्रेडशीट का सारा डेटा सेंड हो जाएगा Pabbly Connect के पास। तो मैंने क्लिक किया सेंड टेस्ट पे, टेस्ट डेटा सेंड सक्सेसफुली बता रहा है, मींस अभी डेटा सेंड हो गया Pabbly Connect के पास। चल के चेक करते हैं। यस, यहाँ पे रिस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ है। जैसा कि आप देख रहे हैं टास्क टाइटल, टास्क डिस्क्रिप्शन जैसा कि मैंने दिया था, असाइन किसको किया था उसका नाम, स्प्रेडशीट का नाम वगैरह वगैरह, दुनिया भर की चीज़ें जो है Pabbly Connect ने कैप्चर कर ली हैं, है ना। सो कनेक्शन एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है, वेबहुक यूआरएल एकदम परफेक्टली वर्क कर रही है। आ जाता हूँ वापस गूगल शीट्स पर, इसको कर देता हूँ सबमिट। अभी जैसा कि आपने देखा जब मैंने सेंड टेस्ट पे क्लिक किया तब डेटा सेंड हुआ। मैं चाहता हूं कि मुझे कुछ भी ना करना पड़े, ऑटोमेटिकली डेटा सेंड हो जाए, है ना। जब भी कोई फॉर्म फिल करे तो ऑटोमेटिकली इस गूगल शीट्स में डेटा ऐड हो जाए, then Google Sheets automatically data send कर दे Pabbly Connect को, ऐसा मैं चाहता हूँ। तो ऐसा करने के लिए मैं एक्सटेंशंस पे क्लिक करूँगा, आऊँगा वापस Pabbly Connect वेबहुक्स पे और यहाँ पे जो ऑप्शन है सेंड ऑन इवेंट का, इस पर क्लिक कर दूंगा। देन अब मुझे सेंड टेस्ट पे क्लिक करके डेटा सेंड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब ऑटोमेटिकली जैसे ही इस स्प्रेडशीट में डेटा ऐड होगा ये सेंड कर देगा Pabbly Connect को। आप एक बार क्रॉस चेक कर लीजिएगा कि राइट का साइन लगा हुआ है कि नहीं सेंड ऑन इवेंट पे, तो लगा हुआ है, मींस ये सेंड ऑन इवेंट है। ओके, सो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी हम सक्सेसफुली कनेक्शन बना चुके हैं हमारी Google Forms और Pabbly Connect के बीच में। अब जब भी हमारे Google Forms इस फॉर्म को कोई फिल करने वाला है तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स पहले इस गूगल शीट्स में ऐड हो जाएंगी, देन ऑटोमेटिकली ये गूगल शीट्स उन डिटेल्स को सेंड कर देगा Pabbly Connect को, है ना। इसमें आपके इन्वॉल्वमेंट की एक परसेंट भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब मैं चाहता हूँ कि जब भी Pabbly Connect के पास ये डेटा आए तो Pabbly Connect इस डेटा की हेल्प से एक टास्क, टास्क बोल रहा हूँ, एक इशू जो है वो क्रिएट कर दे मेरे जीरा के अंदर और असाइन भी कर दे जिसको भी, जिस, जिसको भी मैंने फॉर्म के अंदर असाइन किया, आशी राय को जिनका भी मैं फॉर्म फिल करूँ और वहाँ पे जो भी इसके अंदर जो भी असाइनी अश्मिता मंडल को सेलेक्ट करूँ तो अश्मिता मंडल को स, कर दे ये असाइन, अगर आशी राय को सेलेक्ट करूँ तो आशी राय को कर दे, ठीक है। सो ऐसा मैं चाहता हूँ। सो ऐसा करने के लिए सबसे पहले तो मुझे जो है जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे आशी राय है और जीमेल अलग है, तो मुझे इन दोनों को अलग-अलग करना होगा, क्योंकि जीमेल आईडी से मैं पहले सर्च करूँगा इसको, किसको, आशी राय को, कि ये एग्जिस्ट है कि नहीं मेरे जीरा के अंदर, ठीक है। सो ऐसा करने के लिए मैं अपनी प्लस बटन पर क्लिक करके Pabbly Connect के एक ग्रेट फीचर का यूज़ करूँगा जिसका नाम है टेक्स्ट फॉर्मेटर। ओके, सर्च करूँगा टेक्स्ट फॉर्मेटर को और चूज़ कर लूँगा, ठीक है। देन एक्शन इवेंट में चूज़ करूँगा स्प्लिट टेक्स्ट को, क्योंकि मुझे टेक्स्ट अलग करना है, ठीक है। देन क्लिक करूँगा कनेक्ट पे कनेक्शन के लिए। उसके बाद जैसा कि यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है टेक्स्ट टू स्प्लिट, यहाँ पे किस टेक्स्ट को आप स्प्लिट करना चाहते हैं उसको ऐड करिए। तो ये वाला टेक्स्ट है, मुझे खाली जीमेल चाहिए, मुझे ये नाम नहीं चाहिए। सो, ये वाला डेटा मुझे यहाँ पे ऐड करना होगा। ऐसा करने के लिए मैं एक टेक्निक का यूज़ करूँगा जिसको हम कहते हैं मैपिंग। मैपिंग से हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा, हमारी एक्शन एप्लीकेशन या फिर स्टेप्स जो भी हम नीचे ऐड कर रहे हैं उनमें ऐड कर सकते हैं उनका डेटा। कैसे कर सकते हैं? ब्लैंक फील्ड पे क्लिक किया, नीचे ऑप्शन आया Google Forms का, क्लिक किया Google Forms पे, सारा डेटा ओपन हो गया, है ना। अब जो भी टेक्स्ट मुझे स्प्लिट करना है उसको क्लिक करके ऐड कर दूंगा। ये रहा, ये वाला टेक्स्ट है, इसको क्लिक करके मैंने ऐड कर दिया। सिंपल, कितना सिंपल और ईजी है, लेकिन बता दूं जितना ईजी है उतना ही इंपॉर्टेंट भी, क्योंकि अगर आप डेटा मैप नहीं करोगे तो आपका automation परफेक्टली वर्क नहीं करेगा। तो जहाँ जहाँ मैं डेटा मैप कर रहा हूँ आपको भी डेटा मैप करना कंपलसरी है, ठीक है, है ना। देन अब ये मुझसे बोल रहा है सेपरेटर क्या रखना है, तो मैं चाहता हूँ ये डैश जो है ना हमारा बीच में, या ये सेपरेटर रहे, तो सेपरेटर में, सेपरेटर के अंदर मैं डैश डाल देता हूँ, ठीक है, सिंपल। देन सेगमेंट जो है मुझे सिर्फ लास्ट वाला चाहिए, लास्ट लास्ट का पार्ट चाहिए, तो मैं लास्ट वाला चूज़ कर लेता हूँ। देन क्लिक करता हूँ सेव एंड सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे, तो मुझे लास्ट का पार्ट मिल जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं मुझे खाली ईमेल एड्रेस यहाँ पे मिल गया है। ओके, सक्सेसफुली ईमेल एड्रेस मुझे मिल गया है। आ जाता हूँ नीचे। अब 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 इस ईमेल एड्रेस के थ्रू मैं अपने जीरा के अंदर सर्च करूँगा इस असा, इस जो है टीम मेंबर को, है ना, इस टीम मेंबर को सर्च करूँगा तो मुझे उसकी आईडी मिलेगी। देन उस आईडी के थ्रू मैं एक इशू क्रिएट कर दूंगा मेरे जीरा के अंदर, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, प्लस बटन पे क्लिक करूँगा, एक एक्शन स्टेप और ऐड करूँगा। देन यहाँ पे मैं चूज़ करूँगा जीरा को, जीरा सॉफ्टवेयर को सर्च किया, चूज़ कर लिया। देन एक्शन इवेंट में मैं चूज़ करूँगा असाइनी इशू नहीं, हमें सर्च यूज़र, यूज़र करके होगा, है ना, सर्च यूज़र ये रहा, ठीक है, सर्च यूज़र बाय नेम और email, okay, search user by email, ठीक है। कनेक्ट पे क्लिक करूंगा कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, then connect with Jira software पे, okay. So connect with Jira software पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मुझसे एक्सेस वगैरह मांगेगा शायद, ओके, ऑथराइज ऐप हो रहा है, लोड होने के बाद यहाँ पे हम देख पाएंगे अभी, ठीक है।
थोड़ा सा जो है टाइम लगता है, तीन से चार पाँच सेकंड या दस सेकंड भी लग सकते हैं कनेक्शन बनने में, है ना। सो हो गया, ठीक है। यहाँ पे हमको जस्ट नीचे आके चूज़ कर लेना है हमारी साइट को, है ना। सो ये वाली साइट है मेरी, देन एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe, okay, है ना। एक्सेप्ट पे क्लिक कर दिया है, ओके। सो सक्सेसफुली ऑथराइजेशन हो गया है, कनेक्ट है मेरा Jira software successfully Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट फील्ड आई है base URL, so by default select हो जाती है, उसको हमें सेलेक्ट नहीं करना पड़ता। नीचे आ जाते हैं नेम या ईमेल, ये मुझसे जिस भी असाइनी को मैं सर्च कर रहा हूँ उसका नेम या ईमेल मांग रहा है। सो ईमेल हमने अलग कर ही लिया है यहाँ पे, सबसे पहले आशी राय का, ओके। सो ये ईमेल हम यहाँ पे मैप कर देंगे। कैसे करेंगे, ब्लैंक फील्ड पे क्लिक किया, ये नीचे ऑप्शन है टेक्स्ट फॉर्मेटर का, क्लिक किया टेक्स्ट फॉर्मेटर पे और ये रहा ईमेल, क्लिक करके मैप कर दिया। सिंपल क्लिक करूँगा सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे तो मुझे इस आ, जो है मेंबर की, इस यूज़र की सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। जैसा कि आप देख रहे हैं ये मिल गई मुझे अकाउंट आईडी, है ना। और नीचे आ जाता हूँ तो मुझे पता चल गया डिस्प्ले नेम आशी राय है इनका, है ना, जिनके ईमेल एड्रेस से मैंने जो है इन्हें सर्च किया है, है ना। सो ये अकाउंट आईडी जो मुझे मिली है ना, ये मुझे चाहिए थी। इस अकाउंट आईडी के थ्रू ही हम जो है इशू क्रिएट करेंगे और असाइन करेंगे आशी राय को, ओके। सो, नीचे आ जाता हूँ, है ना, और अपनी सेकंड और लास्ट एप्लीकेशन जो है चूज़ कर लेता हूँ जीरा को, ओके। सर्च किया जीरा को, जीरा सॉफ्टवेयर, ओके, है ना। ये लास्ट स्टेप है हमारी, इसके बाद हमें कोई स्टेप ऐड नहीं करना है। एक्शन इवेंट में हम चूज़ करेंगे Create issue, क्योंकि हम एक इशू क्रिएट कर रहे हैं। देन क्लिक करूंगा कनेक्ट पे कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, एक ऐड न्यू कनेक्शन पे नहीं करूंगा क्लिक क्योंकि एक बार कनेक्शन कर चुका हूं, that's why select existing connection पे क्लिक करके पुराने कनेक्शन का ही यूज़ करूंगा। सेव पे क्लिक कर दिया तो मेरा जीरा सॉफ्टवेयर के साथ कनेक्शन फिर से हो जाएगा सक्सेसफुली, है ना। पाँच से छः सात सेकंड लगते हैं, ओके। सो हो गया है, जैसा कि आप देख रहे हैं बेस यूआरएल जो कि मैंने बताया था बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट हो जाती है, उसको वैसा ही रहने देना है। देन ये आपसे अब मुझसे पूछ रहा है प्रोजेक्ट, ओके, किस प्रोजेक्ट के अंदर सर आप जो है चाहते हैं कि इशू क्रिएट हो जब भी कोई फॉर्म फिल करे, ओके। सो यहाँ पे मेरे सारे प्रोजेक्ट्स के नाम है, तो ये एरर फिक्सिंग करके एक प्रोजेक्ट है, मैं आपको दिखा देता हूँ अपने जीरा के अंदर चल के। ये रहा एरर फिक्सिंग करके ये एक प्रोजेक्ट है। मैं चाहता हूँ इस प्रोजेक्ट के अंदर जो है टास्क इशू जो है वो क्रिएट हो जब भी मैं मेरे गूगल फॉर्म से जो है फॉर्म फिल करूँ, ओके। सो ऐसा करने के लिए मैं एरर फिक्सिंग वाला जो है प्रोजेक्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। देन इशू टाइप ये मुझसे पूछ रहा है, सो यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लूँगा इशू टाइप, है ना। सो इशू टाइप आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे टास्क जो है बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट हो गया है। आप चाहें तो कुछ और भी सिलेक्ट कर सकते हैं, बग, एपिक, स्टोरी, सब टास्क, तो ये टास्क है, ठीक है, है ना। एज अ टास्क मैं जो है असाइन कर रहा हूँ आशी राय को। समरी के अंदर जो है मैं टाइटल ऐड कर दूंगा, किसका, गूगल फॉर्म का जो हमने यहाँ पे भरा था टास्क टाइटल, जो भी हमें प्रॉब्लम आ रही थी, है ना। तो समरी के अंदर मैं वो टाइटल ऐड कर दूंगा। ये रहा task title Pabbly subscription billing error, click करके मैप कर दिया, सिंपल। डिस्क्रिप्शन इसी तरह से मैप कर दूंगा, ये रहा टास्क डिस्क्रिप्शन, क्लिक करके मैप कर दिया, सिंपल। प्रियोरिटी जो भी आप रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं, मैं हाईएस्ट रख रहा हूँ प्रियोरिटी।
Then labels, okay, labels आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास हो तो, मैं इनको स्किप कर रहा हूँ, ठीक है। Then most important part assignee ID, okay, so यहाँ पे आपको असाइनी आईडी जो है मैप करना है, है ना, मैप करना है इसको, क्योंकि ये चेंज होगी, है ना। अभी जैसे कि मैंने आशी राय को किया है, अगला हो सकता है मैं किसी और को करूं, अश्मिता मंडल को करूं, तो अगर मैं यहाँ से सिलेक्ट करूंगा ना असाइनी आईडी, तो वो सिर्फ आशी राय को ही असाइन होते रहेंगे टास्क। और अगर मैं मैप करूंगा तो ऑटोमेटिकली मैं जिसको भी फॉर्म से, इस फॉर्म से जिसका भी मैं यहाँ पे नाम सेलेक्ट करूंगा ना, तो ऑटोमेटिकली उसकी आईडी, जैसे कि मैंने यहाँ पे ऊपर आपको निकाल के बताई ना, वो आईडी आएगी और ये आईडी जो है, ये आईडी निकलेगी उसकी, जिसका भी मैंने वहाँ पे नाम डाला होगा उसका ईमेल एड्रेस यहाँ पे Pabbly Connect खुद ऐड करेगा और उसकी आईडी निकालेगा। देन उसकी आईडी यहाँ पे ऐड मैप कर देगा, तो ऑटोमेटिकली उसको टास्क असाइन हो जाएगा। दैट्स वाई मैप करना इंपॉर्टेंट है। ओके, सो असाइनी आईडी का मैप टॉगल ऑन करना है। देन यहाँ पे ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करना है और जो लास्ट वाला हमने हमारा स्टेप यूज़ किया था, जीरा सॉफ्टवेयर यूज़र सर्च किया था, उससे जो हमें यूज़र आईडी मिली थी, अकाउंट की आईडी आशी राय की, उसको क्लिक करके यहाँ पे मैप कर देना है। सिंपल असाइनी आईडी को मैप कर देना है। बस अब हमारा काम खत्म हो गया है। अब मैं जैसे ही क्लिक करूंगा save and send test request पे, तो एक इशू जो है क्रिएट हो जाएगा मेरे ये एरर फिक्सिंग वाले प्रोजेक्ट के अंदर, है ना। इश्यूज पे क्लिक करता हूँ, है ना। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे अभी जावा जावा वगैरह का इशू चल रहा है। सबसे टॉप पे जो है ई एफ थर्टी सिक्स करके जावा वाला इशू है, है ना, जो कि असाइन है किसको, असाइनी नेम यहाँ पे नहीं दिख रहा है। ओके, आ जाता हूँ Pabbly Connect पर, यहाँ पे क्लिक करता हूँ save and send test request पे। देन चल के चेक करूँगा कि यहाँ पे कोई इशू क्रिएट होता है कि नहीं Pabbly सब्सक्रिप्शन बिलिंग एरर के नाम से। चलिए क्लिक किया मैंने save and send test request पे, है ना। Save and send test request पे क्लिक करने के बाद सक्सेसफुली रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है। चल के चेक करता हूँ एरर फिक्सिंग वाले के अंदर। ओके, सो यहाँ पे अभी नहीं दिख रहा है मुझे, रिफ्रेश कर लेता हूँ एक बार मैं अपना जो है प्रोजेक्ट को। तो जैसा कि आप देख रहे हैं सबसे ऊपर E F thirty seven Pabbly subscription billing error के नाम से यहाँ पे एक इशू क्रिएट हो गया है। ओपन कर लेता हूँ इसको मैं। ओपन करने के बाद जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे ये आशी राय को असाइन है, है ना, असाइनी नेम आशी राय, जैसा कि आप देख रहे हैं, जो जिन्हें मैं जिन्हें मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया था जब मैं फॉर्म ये फिल कर रहा था, तो उन्हीं को ये टास्क जो है असाइन हुआ है आशी राय को। और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन भी आप देख पा रहे हैं, Pabbly subscription billing is not working properly, please check and resolve it. Okay, सारी की सारी डिटेल्स एकदम सेम टू सेम है, जैसा मैं चाह रहा था वैसा ही यहाँ पे इशू क्रिएट हुआ है और असाइन भी उसी को हुआ है जिसका मैंने नाम ऐड किया था। मींस इस इशू की और इस टास्क की जो है प्रेजेंस बता रही है कि मैंने सक्सेसफुली automation अपना सेट कर दिया है। जस्ट अब मुझे सेव पे क्लिक करना है और अब मुझे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अब मेरा सारा काम सॉफ्टवेयर करेगा। एक बार रिकैप कर देता हूँ, ऊपर से आके आपको फिर से समझा देता हूँ हमने क्या क्या किया है ना, और क्या होगा, है ना। अब क्या होगा, जब भी मैं या फिर कोई और ये वाले गूगल फॉर्म को शेयर करके फिल करेगा, है ना, जैसे कि मैंने यहाँ पे फिल करा, तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, उस, उसके अंदर जो भी डिटेल्स हमने फिल करी होंगी, जिसको भी टास्क असाइन करा होगा, है ना, जिसको भी सिलेक्ट किया होगा तो उसका नाम यहाँ पे आएगा। देन स्प्लिट करेगा Pabbly Connect खुद, मुझे नहीं करना पड़ेगा, Pabbly Connect खुद उसका जो नाम है उसको स्प्लिट करेगा, ईमेल एड्रेस स्प्लिट करेगा, है ना, ईमेल एड्रेस खाली लेगा। Then ऑटोमेटिकली Pabbly Connect उसको सर्च करेगा जीरा के अंदर, देन उसकी अकाउंट आईडी निकालेगा, देन ऑटोमेटिकली जीरा सॉफ्टवेयर के अंदर एक इशू क्रिएट कर देगा और असाइनी आईडी के अंदर उसका अकाउंट आईडी जो है मैप कर देगा, जिससे कि टास्क उसको ऑटोमेटिकली असाइन हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आशी राय को ये टास्क असाइन हो गया है और यहाँ पे जो है हमारा इशू भी क्रिएट हो गया है सब बिलिंग सब्सक्रिप Pabbly सब्सक्रिप्शन बिलिंग के नाम से, है ना, सक्सेसफुली। तो ये पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिकली होने वाली है जो मैंने अभी करी है ना, बस मुझे एक बार करके दिखानी थी Pabbly Connect को, बस अब Pabbly Connect ये प्रोसेस खुद करता रहेगा। एक बार मैं आपको जो है क्रॉस चेक करके भी बता देता हूँ कि हमारा automation जो है ऑटोमेटिकली वर्क कर रहा है कि नहीं। तो चलिए एक बार फिर से मैं इस फॉर्म को फिल करता हूँ, सेंड पर क्लिक करके इसकी लिंक को कॉपी कर लेता हूँ और एक न्यू टैब में ओपन करता हूँ, ठीक है। मान लीजिए इस बार मुझे जो है इशू आ रहा है Pabbly फॉर्म बिल्डर में, Pabbly form builder issue, Pabbly form builder error, ठीक है। सो यहाँ पे एरर मुझे यहाँ टास्क डिस्क्रिप्शन में मैं दे देता हूँ Pabbly form builder is not working properly, okay, please check and resolve the issue, ठीक है। एक ये मैंने डिस्क्रिप्शन दे दिया और इस बार मैं आशी राय को नहीं, मैं असाइन करता हूँ टास्क अश्मिता मंडल को, ओके। सो अश्मिता मंडल को मैंने टास्क असाइन कर दिया, देन मैं इस फॉर्म को कर देता हूँ सबमिट, ओके। सो ये फॉर्म मैंने सक्सेसफुली सबमिट कर दिया है। अब मैं चल के चेक करता हूँ मेरे जीरा सॉफ्टवेयर के अंदर कि वहाँ पे कोई जो है इशू क्रिएट हुआ है कि नहीं। तो अभी तक मुझे नहीं दिख रहा है। एक बार मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ अपने इस प्रोजेक्ट को जिसका नाम है एरर फिक्सिंग, और यहाँ पे हम देखेंगे कि ई एफ थर्टी एट के नाम से एक की आएगी और ऊपर उस Pabbly फॉर्म बिल्डर के नाम से एक इशू क्रिएट हो जाएगा जो कि असाइन होगा किसको, अश्मिता मंडल को, ओके। सो मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ एक बार हमारे जो है प्रोजेक्ट को। ओके, सो रिफ्रेश करने के बाद जैसा कि आप देख रहे हैं सबसे ऊपर Pabbly फॉर्म बिल्डर एरर के नाम से ई एफ थर्टी एट जिसकी की है एक इशू क्रिएट हो गया जिसको मैं ओपन करता हूं और वो असाइन है सक्सेसफुली अश्मिता मंडल को, है ना। ऑटोमेटिकली ये क्रिएट हुआ है, जैसा कि आपने देखा मैंने अभी फॉर्म फिल किया और तुरंत यहाँ पे अश्मिता मंडल को एक टास्क जो है असाइन हो गया है और इशू क्रिएट हो गया है Pabbly फॉर्म बिल्डर एरर। और जैसा कि मैंने डिस्क्रिप्शन दिया था Pabbly form builder is not working properly, please check and resolve the issue. तो परफेक्टली वर्क कर रहा है, एक परसेंट भी प्रॉब्लम नहीं है मेरे automation में, इंटीग्रेशन एकदम सही वर्क कर रहा है। ओके, सो ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के।
जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स।